तलाक के मामले में इंसान ही नहीं, पक्षी भी इनसे जूझ रहे हैं। एक नई स्टडी से इस बात का खुलासा हुआ है कि पक्षियों में तलाक हो रहा है। इनमें ज़्यादातर वो पक्षी हैं जो लंबी दूरी का सफ़र तय करते हैं, यानी एक सीजन से दूसरे सीजन में हजारों किलोमीटर की दूरी। इसकी वजह है साफ तौर पर इंसान। नमस्ते, मैं रमन हूं और आप हैं manchh पर। इंसानों की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन बढ़ रहा है, जंगल काटे जा रहे हैं और नए शहर बस रहे हैं। ऐसे में इन पक्षियों के ब्रीडिंग और खाने की जगह में बदलाव हो रहा है। आमतौर पर पक्षियों की 90% प्रजाति जीवन भर एक पार्टनर के साथ बिताते आई है, लेकिन नई रिसर्च में पता चला है कि अब वो अपने पुराने पार्टनर को छोड़कर नए के साथ आगे बढ़ रहे हैं। इसके पीछे की वजह जलवायु परिवर्तन और Global Warming है और ये दोनों ही वजह इंसानों ने पैदा की है। चीन की सुन याट सेन यूनिवर्सिटी के रिसर्चर लियू यांग और उनके साथियों ने मिलकर पक्षियों की 232 प्रजातियों पर रिसर्च की है। लियू की स्टडी में सामने आया कि उन पक्षियों में breakup और तलाक की दर ज़्यादा है जो साल में दो बार एक जगह से दूसरी जगह खाने और ब्रीडिंग के लिए जाते हैं। जैसे इंसान अलग होने के बाद नए पार्टनर को ढूंढता है, ऐसे ही पक्षियों में भी हो रहा है। शोधकर्ताओं का कहना है कि रिसर्च से पता चला है कि पक्षी अपने पुराने पार्टनर को छोड़कर नए साथी की तलाश कर रहे हैं। पक्षियों में बढ़ते तलाक की बड़ी वजह प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन और Global Warming के साथ-साथ मौसमी आपदाएं, तूफान और खराब मौसम भी हो सकती हैं। दरअसल इन वजहों से पक्षियों में कई बदलाव होते हैं। उनके उड़ने की क्षमता, प्रजनन क्षमता और मानसिक स्थिति पर भी असर पड़ता है। इसके अलावा कई बार जब पक्षी दूसरे देशों में पहुंचते हैं तो वहां सर्दी का मौसम देर से शुरू होता है, तो इसका असर भी उन पर पड़ता है। ऑस्ट्रेलिया के आर्मीडेल की न्यू इंग्लैंड यूनिवर्सिटी की पक्षी विशेषज्ञ जिसेला कापलान का कहना है कि ज़्यादा दूरी तय करते समय पक्षियों को अलग-अलग पर्यावरण और जलवायु से गुजरना होता है, जिसका असर पक्षियों के मानसिक हालात पर भी पड़ता है। कई बार तो उनकी तबीयत भी बिगड़ जाती है। ऐसे में उनके लिए पार्टनर के पास वापस लौटना मुश्किल होता है। कई बार पक्षी खाने और ब्रीडिंग से मना कर देते हैं। ऐसे हालात में भी उसका पार्टनर उन्हें छोड़ देता है। रिपोर्ट के मुताबिक प्रजनन के समय मेल पक्षी की परफॉर्मेंस कई वजहों से खराब हो सकती है, जैसे खाना ना मिलना, थकान, खराब मौसम, जलवायु परिवर्तन, ज़्यादा गर्मी। ये सिर्फ मेल पक्षियों के साथ ही नहीं, फीमेल पक्षियों के साथ भी ऐसे है।
ऐसे में ये पक्षी नए साथी की तलाश में निकल जाते हैं, यानी इंसानों की हरकतों की वजह से पक्षियों में breakup और तलाक के मामले बढ़ रहे हैं। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में हमें जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही और वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।